दोस्तों ये बात आप लोग जानती हो कि 2023 में किंग खान ने अपनी तीन फिल्मों के माध्यम से यानी कि जवान, पठान और डंकी के माध्यम से रिकॉर्ड बुक के सारे बड़े-बड़े रिकॉर्ड पलट कर भैया इतिहास ही पूरी तरह से बदल कर रख दिया इंडियन फिल्म इंडस्ट्री का। और भाई उन सभी रिकॉर्ड्स की जानकारी मैंने लगातार अपने कई सारे वीडियोस के माध्यम से आप लोगों को दी भी है। लेकिन आज मैं आपको किंग खान के जिस रिकॉर्ड के बारे में बताने वाला हूं, इस रिकॉर्ड को सुनने के बाद आप भी ये बात कहने पर मजबूर हो जाओगे कि भाई अगर ये रिकॉर्ड टूटेगा तो भैया किंग खान के हाथों टूटेगा, नहीं तो भाई ये रिकॉर्ड अब कभी नहीं टूटने वाला है। तो ये कौन सा रिकॉर्ड है जो कि भैया किंग खान ने इतने बड़े लेवल पर बना दिया है कि जिसको केवल किंग खान ही तोड़ सकते हैं, अन्यथा ये रिकॉर्ड शायद ही कभी टूटे। तो चलिए मैं आपको इस बात की जानकारी देता हूं कि भैया ये रिकॉर्ड कौन सा है। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नरेंद्र और मैं आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे चैनल यानी कि VIRAL NEWS JUNCTION में। तो दोस्तों इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में यूं तो कई सारे बड़े-बड़े कलाकारों ने भैया किसी कैलेंडर ईयर में कई सारी बेहतरीन फिल्में दी, उससे अच्छा मुनाफा कमा कर दिया बॉक्स ऑफिस पर। लेकिन भाई अपनी तीन फिल्मों के माध्यम से back to back box office पर शानदार प्रदर्शन करने वाली टॉप टेन फिल्मों के लिस्ट में भैया किंग खान ने इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के बड़े-बड़े कलाकारों को जिस तरह से पीछे किया है ना, उसको देखने के बाद तो भैया ये बात आपके दिमाग में उठेगी कि भैया मिरेकल ईयर रहा 2023 किंग खान के लिए। यानी कि भाई आप सोचो कि एक वक्त 2018 में जब किंग खान के फिल्म जीरो भैया केजीएफ के चैप्टर वन से पिछड़ गई थी कमाई के मामले में, और वहां पर जो डाउनफॉल में गए थे किंग खान, और उसके बाद से ही किंग खान को लेकर ये बातें कही जाने लगी थी कि अब शायद ही किंग खान कभी भी बॉक्स ऑफिस पर वापसी कर पाए। और इसी मेंटल ट्रोमा में भैया फंसे रहते हुए किंग खान ने चार साल का वक्त लिया बॉक्स ऑफिस पर वापसी करने के लिए। और उन्होंने जो वापसी की है ना, उसके माध्यम से उन्होंने ये बात बता दी कि भैया किंग खान की तरह शायद ही इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में कोई दूसरा बड़ा कलाकार होमवर्क करता है मेरे भाई। यानी कि जिस बेहतरीन होमवर्क के साथ किंग खान की वापसी हुई बॉक्स ऑफिस पर, और वो वापसी ऐसी रही कि जिसको देखकर भैया हेटर्स को भी बोलना पड़ा, वाओ मजा आ गया किंग खान, तुमने क्या जवाब दिया यार हम सभी को। तो भाई ये रिकॉर्ड है क्या? तो भाई अपनी बैक टू बैक तीन फिल्मों के माध्यम से बॉक्स ऑफिस पर शानदार कलेक्शन करने वाली अगर हम लोग टॉप टेन फिल्मों की बात करें तो भैया इस टॉप टेन के लिस्ट में दसवें नंबर पर जो कलाकार है ना वो है Ajay Devgan, जिनकी लास्ट थ्री मूवीज ने जो बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन किया था वो आंकड़ा था 510 करोड़ का, यानी कि 510 करोड़ का। उसके बाद इस लिस्ट में नौवें नंबर पर जो कलाकार हैं वो हैं साउथ इंडस्ट्री के स्टाइलिश आइकॉन यानी कि भैया महेश बाबू, जिनको उनकी तीन फिल्मों के माध्यम से यानी कि बैक टू बैक तीन फिल्मों के माध्यम से जो बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन मिला था वो आंकड़ा था 612 करोड़ का। उसके बाद इस लिस्ट में आठवें नंबर पर भी साउथ इंडस्ट्री के ही स्टाइलिश आइकॉन यानी कि भैया Allu Arjun का नाम है, जिन्होंने अपनी तीन फिल्मों के माध्यम से यानी कि भैया बैक टू बैक जो बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन किया था वो आंकड़ा था 710 करोड़ का। देन उसके बाद इस लिस्ट में सातवें नंबर पर जिस कलाकार का नाम है वो है दबंग खान Salman Khan का नाम, जिन्होंने अपनी बैक टू बैक तीन फिल्मों के माध्यम से जो बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन किया था ना मेरे भाई, वो आंकड़ा था आठ सौ बिरासी करोड़ का, यानी कि 882 करोड़ का। देन उसके बाद इस लिस्ट में छठे नंबर पर जिस कलाकार का नाम है वो नाम है ऋतिक रोशन का, जिन्होंने अपनी तीन फिल्मों के माध्यम से जो back to back box office पर कलेक्शन किया था वो आंकड़ा था 960 करोड़ का। देन उसके बाद भी इस लिस्ट में पांचवें नंबर पर जिस कलाकार का नाम है वो नाम है प्रभास का, जिनकी लास्ट तीन फिल्मों ने जो बॉक्स ऑफिस पर बैक टू बैक जो बेहतरीन कलेक्शन किया था वो आंकड़ा था 1090 करोड़ का, यानी कि भैया 1090 करोड़ का। उसके बाद इस लिस्ट में चौथे नंबर पर जिस कलाकार का नाम है वो नाम है थलापति विजय का, जिनकी बैक टू बैक तीन फिल्मों ने जो बॉक्स ऑफिस पर शानदार कलेक्शन किया था वो आंकड़ा था 1100 करोड़ का, यानी कि 1100 करोड़ का। देन उसके बाद इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर जिस कलाकार का नाम है वो नाम है Ranbir Kapoor का, जिनकी तीन बेहतरीन फिल्मों ने जो बॉक्स ऑफिस पर बैक टू बैक कलेक्शन किया था वो आंकड़ा था 1565 करोड़ का, यानी कि भैया इस फिल्म में से एक फिल्म एनिमल भी होगी मुझे ऐसा लगता है। और उसके बाद भी इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर जिस कलाकार का नाम है वो नाम है Aamir Khan का, जिनकी तीन बैक टू बैक फिल्मों ने जो बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन किया था वो आंकड़ा था 2429 करोड़ का, यानी कि 2429 करोड़ का बिजनेस किया था। और इनके रिकॉर्ड को तोड़ते हुए अब किंग खान जो है वो इस लिस्ट में नंबर वन के पोजीशन पर आ चुके हैं 2700 करोड़ के बिजनेस के माध्यम से। और ये बिजनेस जो है वो अभी और बढ़ता रहेगा मेरे भाई, यानी कि अभी भी उनकी ये फिल्में जो है यानी कि भैया जो रिकॉर्ड बनाई है पठान, जवान और डंकी, बॉक्स ऑफिस पर अभी भी शानदार प्रदर्शन कर रही हैं, क्योंकि भैया इन फिल्मों को कहीं-कहीं अभी भी लगाया गया है मेरे भाई, यानी कि उतारा नहीं गया है। यानी कि भैया 2700 करोड़ का बिजनेस अपनी तीन फिल्मों के माध्यम से बैक टू बैक करके दिखाकर किंग खान ने जो रिकॉर्ड बनाया है, शायद मुझे लगता है कि ये रिकॉर्ड भैया किंग खान ही तोड़े, अन्यथा ये रिकॉर्ड तो मुझे ऐसा नहीं लगता है कि कोई कलाकार आकर तोड़ पाएगा। वैसे आप लोग को क्या लगता है, क्या ये रिकॉर्ड डार्लिंग प्रभास तोड़ सकते हैं? क्योंकि उनकी अभी कई सारी बड़ी बजट की फिल्में सिनेमा घरों में रिलीज़ होने वाली है। अगर हम लोग बात करें कल्कि की या फिर हम बात करें भैया उनकी आने वाली अगले प्रोजेक्ट की, तो भैया उन सभी फिल्मों से भी उनको काफ़ी उम्मीदें हैं। और उनकी लास्ट मूवी जो थी यानी कि भैया सलार, उसने भी बॉक्स ऑफिस पर अच्छा कलेक्शन किया है। तो क्या वो चुनौती दे सकते हैं या फिर हमें Shahrukh Khan पर ही निगाहें टिका कर रखनी होगी? अपने कमेंट के माध्यम से हमें ज़रूर बताइएगा। तो बॉलीवुड से जुड़े और भी कई सारे खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल यानी कि VIRAL NEWS JUNCTION को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और हमारे अपडेट्स को जानने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाइएगा।